Hi friends, welcome to Learn Academy. और आज हम बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं हमारे वेस्ट बंगाल में जितने भी सारे यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज हैं वो कब से Reopen होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, यूजीसी ने गाइडलाइंस बना दिए गए हैं कि वन नवंबर से सारे ही एजुकेशनल डिपार्टमेंट जैसे यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज Reopen हो जानी चाहिए। तो उसी के लिए आज बैठक थे हमारे जो वेस्ट बंगाल के एजुकेशन मिनिस्टर हैं सर पार्थो चैटर्जी, सारे ही वाइस चांसलर के साथ आज उन्होंने मीटिंग किया जितने भी सारे यूनिवर्सिटी हैं, और उसके साथ साथ उन्होंने सारे ही निर्णय ले चुके हैं कि फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट्स होंगे इस साल के यूजी एंड पीजी के क्लासेस कब से स्टार्ट होंगे, इसके बाद आपकी क्लासेस ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, इसके साथ साथ नई एकेडमिक सेशन वेस्ट बंगाल में कब से स्टार्ट होंगे, इसके साथ साथ पोस्ट ग्रेजुएट की एडमिशन्स और उनकी एडमिशन्स किस प्रकार से होंगे, जैसे कि अभी तक किसी भी प्रकार के डेट नहीं आए हैं, तो सब कुछ इन डिटेल्स में जानेंगे। इस वीडियो को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप सभी वेस्ट बंगाल से अगर आप यूनिवर्सिटी से स्टूडेंट हैं तो वीडियो को ज़रूर आप एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा देरी करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि हमारे वेस्ट बंगाल में जो न्यू एकेडमिक सेशन है वो कब से स्टार्ट होंगे, जितने भी सारे यूजी एंड पीजी के स्टूडेंट्स हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं, वेस्ट बंगाल में जो नई एकेडमिक सेशन जितने भी सारे यूजी एंड पीजी के स्टूडेंट्स हैं, फर्स्ट ऑफ सितंबर 2020 से आपकी नई एकेडमिक सेशन स्टार्ट होंगे हमारे वेस्ट बंगाल में। जैसे कि आप जानते हैं अक्टूबर में दुर्गा पूजा है, इसके साथ साथ नवंबर की मंथ में काली पूजा, दिवाली, छठ पूजा, तो ये फेस्टिवल से ये दो मंथ भरे हुए हैं। तो इसीलिए वेस्ट बंगाल के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं इन्होंने निर्णय लिए हैं कि जो नई एकेडमिक सेशन होंगे वो फर्स्ट ऑफ दिसंबर से होंगे। जैसे कि यूजीसी ने बताया है कि वन नवंबर से स्टार्ट होनी चाहिए, लेकिन क्यों ये मैं आपको आगे वीडियो देखते जाइए आपको पता चल जाएंगे। तो हमारी जो एकेडमिक सेशन है वेस्ट बंगाल में वो फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होंगे। तो आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। इसके बाद गाइस बात करते हैं कि हमारी जो क्लासेस कब से स्टार्ट होंगे। अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं इस साल, अगर आप अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं या पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स एडमिशन्स अभी होने वाले हैं स्टार्ट इसके बाद, तो जितने भी सारे जो अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं उनकी जो क्लासेस हैं वो सेकेंड नवंबर से स्टार्ट होंगे हमारे वेस्ट बंगाल में, क्योंकि आप वन नवंबर से यूजीसी ने बोला है, लेकिन सेकेंड नवंबर से यहाँ पर स्टार्ट करवाई जाएंगे हमारे वेस्ट बंगाल में। ये अब ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे ये मैं आपको वीडियो आगे में बताने वाला हूँ। इसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स होंगे उनकी जो क्लासेस फर्स्ट ऑफ दिसंबर से स्टार्ट होंगे, क्योंकि आप जा-, जानते हैं कि अभी तक एडमिशन्स जो पोस्ट ग्रेजुएट के वो स्टार्ट नहीं हुए हैं और अक्टूबर के महीने में जितने भी हमारे वेस्ट बंगाल में जितने भी सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी एग्जाम चल रही है।
पोस्ट ग्रेजुएट के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी अक्टूबर मंथ में सारे ही एग्ज़ाम चल रहे हैं और आप सभी जो पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं आप सबके मन में यही है कि वेस्ट बंगाल के जितनी भी सारी यूनिवर्सिटी हैं, जैसे कैलकाटा यूनिवर्सिटी हो गए, जादवपुर यूनिवर्सिटी हो गए, बर्दवान यूनिवर्सिटी हो गए और भी सारे यूनिवर्सिटी इनकी, इनके एडमिशन्स कब से स्टार्ट होंगे। तो गाइज आप सभी को पता है कि अक्टूबर में आप सबकी फाइनल ईयर की जो एग्ज़ाम्स हैं पूरे अक्टूबर के मंथ में होने वाले हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे एटीन्थ को आपकी अक्टूबर में एग्जाम्स ख़त्म होंगे। इसके बाद यहाँ पर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रिजल्ट्स है फाइनल ईयर स्टूडेंट्स की। इसके बाद जो नवंबर की मंथ है मे बी इसमें आपकी जो एडमिशन्स प्रक्रिया स्टार्ट हो सकते हैं जितने भी सारे पोस्ट ग्रेजुएट के जो स्टूडेंट्स हैं। इसके बाद यहाँ पर जो सीट की जो एडमिशन्स मैं बता दूं, जो ओन स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर 80% सीट रिजर्व रहेंगे और अगर आप अदर यूनिवर्सिटी से एडमिशन्स करवा रहे हैं तो उनके लिए 20% सीट रिजर्व रहने वाली है। तो आशा करता हूँ आप जितने भी सारे पोस्ट ग्रेजुएट के जो वेट कर रहे थे, आप नवंबर मंथ तक आप वेट कीजिए। जितने भी सारे जो यूनिवर्सिटी है पोस्ट ग्रेजुएट के वो जो है लिंक दे देंगे और नोटिफिकेशन भी बहुत जल्द आ जाएंगे। हमारे चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, आपको सभी प्रकार की अपडेट मिल जाएंगे। इसके बाद गाइस सबसे important point, university and college की क्लासेस कैसे होंगे। तो गाइस अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हो या आप पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हो या आप एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हो, जैसे कि अगर आप सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर या फिफ्थ सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पर मैं बता दूं आपकी ऑनलाइन ही क्लासेस ली जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर वेस्ट बंगाल की जो गवर्नमेंट है उन्होंने साफ-साफ बता दिए गए हैं कि अभी फ़िलहाल ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट नहीं हो सकते हैं, क्योंकि अभी कोरोना की स्थिति यहाँ पर सही नहीं है और इस पैंडेमिक में हमारे जो वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर्स हैं और हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो नहीं चाहते हैं कि स्टूडेंट की लाइफ में किसी भी प्रकार के दबाव आए। तो सारे ही जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं और अ, हमारे चीफ मिनिस्टर्स हैं वो यही चाह रहे हैं कि सारे ही स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस करें जैसे कर रहे हैं और कॉलेजेस से करवाई जा रहे हैं। फिलहाल अभी ऑफलाइन क्लासेस की कोई ज़रूरत नहीं है इस, इस परिस्थिति पे। और यहाँ पर जब आपकी ऑनलाइन क्लासेस होंगे तो गाइज एक बात आप ध्यान रखिएगा कि आपकी जो अटेंडेंस है वो मस्ट कंपलसरी होने वाले हैं सारे ही यूनिवर्सिटी की, चाहे आप कैलकाटा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, जादवपुर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो या आप एनबीयू के यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, तो अटेंडेंस मस्ट कंपलसरी होने वाले हैं जब तक आपकी ऑनलाइन क्लासेस हो रहे हैं।
और इसके बाद आगे की जो सेशन है ऑनलाइन ही होंगे जब तक यहाँ पर किसी भी प्रकार के एक नॉर्मल सिचुएशंस नहीं आ जाते हैं। फिलहाल की यही एक गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए, एक अच्छा न्यूज़ है कि आप सब कंफ्यूज थे कि आप सबकी ऑनलाइन क्लासेस होंगे या ऑफलाइन क्लासेस होंगे, तो अब आपको पता चल गया है कि जितने भी सारे यूनिवर्सिटी हैं ऑनलाइन ही क्लासेस करवाने वाले हैं हमारे वेस्ट बंगाल में। बाद हमारे वेस्ट बंगाल के chief minister and education minister हैं, वो सभी स्टूडेंट्स को प्रिकॉशंस मस्ट लेने बोल रहे हैं, जैसे कि आप मास्क पहने रहिए, सैनिटाइजर ज़रूर कैरी कीजिए और हमेशा उसे यूज़ कीजिए, और इसके साथ साथ सोशल, सोशल डिस्टेंसिंग सबसे ज़्यादा मेंटेन आपको करना है और आपको बाहर नहीं जाना है। ये साफ-साफ यहाँ पे हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं और एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने स्टूडेंट की तरफ से एक महत्वपूर्ण रिक्वेस्ट आप सभी से है। तो आशा करता हूँ हमारे जो chief minister and education minister आप सभी के लिए जो कर रहे हैं ये बहुत ही अच्छे न्यूज़ है कि ऑनलाइन क्लासेस करवाई जाएंगे और ये मस्ट मास्क और मास्क वेयर कीजिए और सैनिटाइजर मस्ट कैरी कीजिए। तो गाइज यही सब कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थे, आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। तो फाइनली आप सबको सब कुछ पता हो गया कि कब से आपके एकेडमिक सेशन स्टार्ट होंगे, आपके क्लासेस कब से स्टार्ट होंगे, पोस्ट ग्रेजुएट की भी जो एडमिशन्स की वो परेशानी थी वो भी मैंने आपको बता दिया। तो गाइज वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड तक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।